अस्सलाम वालेकुम आज मैं बनाऊंगी पिसे हुए तिल और सेंगदाने से chikki. इसके लिए 250 ग्राम गुड़ लिया हुआ है, सवा सौ ग्राम तिल, सवा सौ ग्राम सेंगदाना। यहाँ पे एक कढ़ाई ली हुई है, ये गर्म हो गई है अच्छे से। अभी इसे हमने कम आंच पे रखा हुआ है और इसमें सेंगदाना डाल के हम 10 मिनट तक भूनेंगे। देखो इसे कंटिन्यू इसी तरीके से भूनते रहना है, फास्ट नहीं रखना है और इसमें कोई भी चीज़ का इस्तेमाल नहीं करना है, तेल या घी का। देखो इसने छिलका छोड़ना शुरू किया है और इसमें खुशबू भी आना स्टार्ट हो गई है। अभी इसे हम निकालेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। इसी कढ़ाई में अभी हम तिल को भी भुनेंगे इसी तरीके से, जिस तरीके से हमने सेंगदाने को भुना हुआ है। एकदम कम आंच पे रखेंगे, बिल्कुल भी फास्ट नहीं रखना है। देखो इसका कलर चेंज हो गया है और इसमें खुशबू आना भी स्टार्ट हो गई। तिल हमारे भुन के रेडी हो गए, इसे भी हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। यहाँ पे जो सेंगदाना है ना वो अच्छे से ठंडा हो गया है। अब इसे हम हाथों से रगड़ के इसके छिलके निकालेंगे और ठंडा होने के बाद ही इसके छिलके अच्छे से निकलते, गर्म इसमें नहीं निकलते। तो अब इसे हम अलग करेंगे, हल्के से झटकेंगे ना तो भी ये बहुत जल्दी निकलेंगे। सब निकल के रेडी हो गए और एकदम ठंडा हो गए। एकदम ठंडा होने के बाद ही हमको इसको मिक्सर में पीसना है और इसमें पीसते वक्त भी पानी वानी का कोई भी इस्तेमाल नहीं करना है, ऐसे बारीक पीसना है। देखो यहाँ पे बारीक पीस के रेडी हो गए। अभी कढ़ाई गर्म हो गई है, इसमें हम एक टेबल स्पून घी डालेंगे और इसमें गुड़ डालेंगे। और गुड़ को जो है ना मैंने बारीक काट के रखा हुआ है। काट के रखने से क्या है ना गुड़ जल्दी मेल्ट होता है। अब इसे भी हम कम आंच पे ही बनाएंगे एकदम। ये जो chikki है ना बहुत कम आंच पे बनाई जाती है। इसमें मैंने दो टेबल स्पून इतना पानी डाला हुआ है तो इसकी chikki अच्छे से तैयार हो जाएंगी। जो शीरा है ना वो जलेगा नहीं। यहाँ पे एक ट्रे ली हुई है, इसमें भी हम घी डाल के अच्छे से सब जगह लगाएंगे तो chikki है ना आसानी से निकलेंगी, चिपकेंगी नहीं। यहाँ पे शीरा भी रेडी हो रहा है ना, ये लगा के रेडी हो गई। अब ये बर्तन पे हम पीछे भी इसके थोड़ा सा घी लगाएंगे तो ऊपर से फ्लैट करने के लिए हमें अच्छा रहेगा। घी लगाने से chikki चिपकेंगी नहीं। देखो अभी एक बार हमने चेक किया तो नहीं हुआ था, वापस से हमने चेक किया, शीरा हमारा 12 मिनट में तैयार हो गया है। अब इसमें हम सेंग और तिल डालेंगे पिसा हुआ और इसे 10 मिनट तक इसी तरीके से पकाते रहेंगे। इसमें खुशबू आना स्टार्ट हो गई है, इसका कलर भी चेंज हो गया है, इसने बर्तन छोड़ना शुरू किया, ये रेडी हो गया है। अभी इसे हम ये बर्तन में डालेंगे और इसे फ्लैट करेंगे और इसे गर्म ही डालना है और मोटा या पतला आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। तो इस तरीके से हम करेंगे। अब इसे ऊपर से प्लेन करेंगे एकदम से, तो इसमें शाइनिंग भी आएंगी ना, ऊपर घी लगाएंगे तो जो बर्तन पे घी है ना उस पर लगेगा तो अच्छा लगेगा। देखो इस तरीके से। अब इसे हम आधे घंटे के लिए ठंडा होने रख देंगे।
देखो कितना अच्छा कलर आया, कितने अच्छे से दिख रहे हैं। अभी इसे हमने चेक किया तो हाथ पे लग नहीं रही थी, इसका मतलब ये रेडी हो गई है। इसके अभी हम पीस करेंगे, छोटे या बड़े आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। ये ना बच्चों के लिए, बूढ़ों के लिए, खाने के लिए बहुत अच्छा रहता है। दांत में प्रॉब्लम रहता है तो ना हम सोचते हैं chikki कैसे खाए, तो ये बनाने, बनाना बहुत आसान है, कोई भी हार्ड नहीं है। अभी इसके हम इस तरीके से पीस करके इसे अभी हम सर्व करेंगे। देखो कितने आसानी से निकल गए ना, न चिपका ना कुछ। देखो अभी इसे हम सर्व करेंगे। आप लोग भी बनाएं, आप लोग भी ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताना आप लोग को मेरी recipe कैसी लगी।
Hi Friends, अगर आपको मेरे मम्मा की ये recipe acchi lagi हो तो हमारी video को like kare, share kare और hamare channel को subscribe kare. Thanks for watching.